हलो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं सीबीसी क्लास 12 के डेड़ सीट जो है वा आ चुकी है और हम लोग क्लास 12 कॉमर्स की बात करते हैं पहले क्लाश 12 कॉमर्स के कौन को से जो मैं सब्जेक्ट है वो कब-कब होने वाले हैं वो हम देखते हैं तो देखते हैं हम लोग जो है 15 से मेंली एकजाम इस्टाड हो रही लेकिन हमारा ऐसा कोई इंपोर्ट पेपर नहीं है तो आम तो पर खास खास पेपर जो हमारे होते हैं वो ऐसा कोई पेपर नहीं है 24 पाफेबरी को आप देखेंगे 24 आप पड़ें तो आप देखेंगे 27 ता फेबरी को 27 ता फेबरी को English का जो है पेपर हो सकता है वो English आपका कोई हो सकता है आपका जो उन सब इलेक्टिव हो एन या सी जो भी दिया हुआ है तो हम कह सकते हैं 24 से मैनली जो आमतर पर हमारे पेपर होते हैं तो उस अकोडिंग देखा जाए तो अभी 24 से हमारा सही तरीके से जो है एक्जाम हमारे लिए इस्टार्ड होगी अब आगे बढ़ते हैं देखते हैं इसके बाद सायद अकाउंटेंसी का असक्राद पेपर हैं यह देखिए आप यह अकाउंटेंसी अकाउंटेंसी का पेपर यह रहा यह रहा अकाउंटेंसी का पेपर जो है वो है आपका फिप्ताव मार्च को तो फिप्ताव मार्च को जो है अकाउंटेंसी का पेपर होना है इसके बाद ही आप नीचे देखेंगे एकोनामिक्स दिया हुआ है एकोनामिक्स जो है वो आपका 13 था आप March को जो है पेपर है और तो Account Economics हो गया और अब हम बढ़ते हैं Business Study की और तो Business Study याद यह आप देखेंगे तो Business Study का पेपर जो है थोड़ा लेट है यह रहा आपका Business Study 24 आप March को जो है Business Study का पेपर है तो मैली में बात कर रहा था 12th commerce के लिए ही और 12th commerce के लिए हम बात करें तो 24th से start हो रहा है और 24th आप मार्च से 24th आप मार्च तक जो है आप वेपर चलेगा तो एक बार और हम देख ले 24th आप मार्च को जो है बिजन्स ट्रडी का है इसके पहले दिए हम बात करें तो accounts or economics यह रहा accountancy जो कि 5th मार्च को है और economics जो देखेंगे आप तो यह 13th मार्च को है और इसके पेले हम लोगों ने देखा था इंगलीज का जो है 27 को है और physical education 24th आप फेवरी है तो आई होप कि जो है आपको ने टैबल टाइम टेबल आ चुका है डेट सिट आ चुकी है आप कभी अ आएंगे तो आपको ज्यादा अच्छी से जो है सारा लेक्श्र मिल पाएंगे थैंक यू